नमस्कार, आदाब, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल दोस्तों। मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल MBSpeaks पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। एक बात बताइए, अगर आपके घर में कोई रहता है, अवैध हथियार रखता है, कानून को गाली देता है, तो कसूर किसका है? आपका या गाली देने वाले का या अवैध हथियार रखने वाले का? आप बताइए, किसे दोषी माना जाएगा? समझ लीजिए आपको भी और जो गलत काम कर रहा है उसको भी, दोनों को ही सजा मिलेगी। इसमें कोई एक्सक्यूज़ नहीं होगा, कोई एक्सक्यूज़ नहीं है कि वो घर तो आपका नहीं है, उस घर को छोड़ दिया जाएगा। वहाँ योगी बाबा का बुलडोज़र तो जाएगा ही, जैसे आज कानपुर दंगे के मास्टरमाइंड javed mohammed उर्फ जावेद पंप के घर बुलडोज़र चला है और अब वो ये कह रहा है कि ये घर तो मेरा नहीं है, मेरी बीवी का घर है। दोस्तों, एक घर होता है, वो घर चाहे बीवी का हो चाहे वो शौहर का हो, लेकिन दोनों लोग वहां रहते हैं ना। तो जो मेरे मुस्लिम भाई हैं, जो मेरे हिंदू भाई हैं, जो हम सब भारतीय हैं, वो मुझे ये बताएं कि इसमें क्या गलत है। अच्छा, आप सोच रहे होंगे कि आज मैं भाषण क्यों दे रही हूँ, कुछ भाषण टाइप क्यों आपसे बातें कर रही हूँ। तो जनाब ये समझ लीजिए कि प्रयागराज में हुई हिंसा के मास्टरमाइंड javed mohammed उर्फ जावेद पंप से जुड़ी एक बहुत बड़ी खबर आ रही है सामने। ध्वस्तीकरण की कार्रवाई आपने दिन में देखी होगी। पुलिस को घर से कई अवैध असलहे मिले हैं। इसमें 12 बोर और 315 बोर के तमंचे भी शामिल हैं और साथ ही कई कारतूस भी छिपा के रखे हुए थे जो पुलिस को मिले। और पुलिस ने ये बताया कि घर से आपत्तिजनक साहित्य भी बरामद हुआ है। अदालतों पे टिप्पणी करने वाले बयान भी घर से मिले हैं। ध्वस्तीकरण से पहले हुई तलाशी के दौरान ये असलहे, अवैध असलहे और आपत्तिजनक साहित्य घर की अलमारियों से बरामद हुआ है। खुद एसएसपी अजय कुमार ने इस बरामदगी की जानकारी दी है। और अब आज javed mohammed के घर से ध्वस्तीकरण के खिलाफ एक पत्र याचिका दाखिल की गई है। आप देखिए, सुबह ये सब सामान मिलता है और दोपहर बाद ये पत्र याचिका दाखिल की जाती है हाई कोर्ट के 6 वकीलों की ओर से। ये पत्र याचिका जस्टिस राजेश बिंदल को भेजी गई है। आरोप ये लगाया गया है कि अवैध तरीके से जावेद मोहम्मद की पत्नी परवीन फातिमा के मकान को ध्वस्त किया गया है। जैसे जावेद मोहम्मद तो वहां रहते ही नहीं थे। और इसके साथ ही ये भी कहा गया है कि ये मकान जावेद का नहीं, उनकी पत्नी परवीन फातिमा के नाम से है। ये मकान परवीन फातिमा को उनके पिता की ओर से शादी के दौरान दिया गया था एज ए गिफ्ट। इसलिए जावेद मोहम्मद की ऑनरशिप ना होने के बावजूद उन्हें नोटिस दे दिया गया और उनकी पत्नी के मकान को गिरा दिया गया। यहाँ समझने की बात यह है कि जो नोटिस है वो दिया गया है जावेद मोहम्मद को और मकान है उनकी पत्नी का। उनका सिर्फ यही कहना है कि मेरी पत्नी का मकान गिरा दिया गया है। अब जो मास्टरमाइंड है दंगे का, जिसे बताया जा रहा है, नोटिस तो उसी को दिया जाएगा जहां वो रह रहा है। ये तो पहले खोजबीन नहीं की जाएगी कि वो मकान किसका है और वहां से इतना सारा सामान निकला है, इतनी अवैध किस्म का वहाँ हथियार मिले हैं और आपत्तिजनक साहित्य मिला है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के अधिवक्ता के के राय, मोहम्मद सईद सिद्दीकी, प्रबल प्रताप, रविंदर सिंह, नजमुसाकिब खान और रविंदर सिंह ने चीफ जस्टिस को पत्र याचिका भेजी है। अवैध ध्वस्तीकरण बताते हुए मुआवजा मांगा है और दोषी अधिकारियों को दंडित करने की मांग की है। अब एक साथ यहाँ कई सवाल हैं। पति पत्नी साथ साथ ही रहते हैं, ये तो है नहीं कि अगर पत्नी के पिता ने उसको मकान दे दिया गिफ्ट में तो पति कहीं और जाके रहेगा। और जब असलाह और हथियार मिले हैं, ध्वस्तीकरण की कार्रवाई के नोटिस भी लाजमी तौर पे वहाँ जाने ही थे। और अब वो कह रहे हैं कि मेरी पत्नी का घर तोड़ दिया है। दहेज में घर लेकर के वहाँ गलत काम कर रहे थे। एक तो दहेज में घर लिया, वो गलत किया, और फिर वहाँ गलत काम कर रहे हैं। दोनों ही काम अपने आप में गलत हैं और कानून की नज़र में ये जुर्म है। हाँ, संविधान अपनी बात करने का हक सभी को देता है और जावेद ने भी ये पत्र याचिका दाखिल की है और अब देखिए इस पे क्या होता है। लेकिन आप लोगों से मैं ये सवाल करती हूँ कि आज ये जो कार्रवाई हुई है, इस पे आप क्या कहते हैं? आपको क्या कि वहाँ पे बुलडोज़र चला करके और गलत सामान को बरामद करके क्या पुलिस प्रशासन ने कुछ गलत किया है? क्या गलत किया है? अगर कुछ गलत किया है तो आप प्लीज़ मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मुझे आपके कमेंट्स की इंतज़ार रहेगा। और एक और बात, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो आप इसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद ना आए तो आप प्लीज़ इसे मत देखिएगा। फिलहाल इतना ही, फिर मिलती हूँ आपसे किसी और कहानी के साथ, किसी और कंटेंट के साथ। जय हिंद, जय भारत।